Good morning. सो आज हम डिस्कस करेंगे हमारा टॉपिक माइक्रो ऑर्गेनिज्म। इसका हम पार्ट वन डिस्कस करेंगे और इस वीडियो को लेकर आ रहा हूं मैं। मेरा नाम है Dr Vipan Goyal, जैसा कि आप जानते हैं। तो मेरे दो पेड कोर्सेज आते हैं, टेन थाउजेंड MCQ course, ऐसे ही हमारा जी है gs course आता है, हमारा थियरी कोर्स। तो आप परचेज कर सकते हैं study IQ app से। तो start with the question, virus contain, virus के अंदर क्या चीज़ होती है? देखिए वायरस के अंदर जो होता है आपका जेनेटिक मटेरियल होगा, that means DNA या आरएनए होगा, ठीक है। और साथ के साथ इनके अंदर क्या होता है, प्रोटीन देखने को आपको मिलता है। डीएनए, आरएनए और प्रोटीन देखने को आपको मिलता है। तो इसका आंसर क्या बनेगा, the nucleic acid and the protein. Nucleic acid और न्यूक्लिक अम्ल और आपका प्रोटीन देखने को आपको मिलता है। अब देखिए जी यहाँ पे जो वायरल स्ट्रक्चर है, जैसे लिखा हुआ है ये bacteriophage, this is the bacteriophage. What is the meaning of bacteriophage? ये एक ऐसा वायरस है, ऐसा वायरस है जो इन्फेक्ट किसको कर रहा है, बैक्टीरिया को। वायरस जो बैक्टीरिया को इन्फेक्ट करता है उसको बैक्टीरियोफेज कहते हैं। इसके जो बाहर वाली स्ट्रक्चर होती है that is called capsid, जिसे आप कहते हैं प्रोटीन शीथ, और अंदर वाली डीएनए, ठीक है, तो that is called आपका बैक्टीरियोफेज। और ऐसा ही आपका टोबैको मोज़ेक वायरस है, जिसके बाहर जो है आपका प्रोटीन का स्ट्रक्चर है और अंदर जो है आपका that is RNA है। एनवेलप प्रोटीन जो नॉर्मल एक एचआईवी वायरस के अंदर एक प्रोटीन होता है, एनवेलप लगा हुआ है, कैप्सिड है इसके बाहर, ठीक है, एंजाइमेटिक एक्टिविटी और आरएनए देखने को आपको मिलता है। सो that means virus के अंदर न्यूक्लिक एसिड और प्रोटीन्स देखने को आपको मिलते हैं। आंसर इसमें क्या बनेगा आपका, बी ऑप्शन बन जाएगा। मैं आपको बताता हूं जो वायरस होता है, they are the connective link between the living and non living things. कहने का मतलब क्या है कि जो जीविक और अजैविक चीज़ें, अगर हम देखें हमारे सराउंडिंग में बहुत सारे वायरस हैं, they are non living. Why non living? क्योंकि वो मल्टीप्लाई नहीं कर सकते। जैसे ही ह्यूमन बॉडी के अंदर जाते हैं वो लिविंग बन जाते हैं, यानी कि मल्टीप्लाई वगैरह करना स्टार्ट कर देते हैं। वायरस को ढूंढा किसने था पहली बार? इवानोवस्की ने। इवानोवस्की ने ढूंढा था। और कौन सा वायरस ढूंढा था? टोबैको मोज़ेक वायरस ढूंढा था। अब ऐसी कुछ टर्म्स ऐसे आती हैं जो आपको पेपर में कंफ्यूज करती हैं। एक तो वायरस क्या है, न्यूक्लिक एसिड और प्रोटीन। एक वर्ड आता है आपको प्रायन का। प्रायन क्या होता है, ठीक है, प्रायन क्या होता है ये आपको मैं याद करवा देता हूं। प्रायन जिसके अंदर प्रोटीन होगा, न्यूक्लिक एसिड नहीं होगा। प्रोटीन क्या है एक्चुअली? कैप्सिड, जो यानी कि जिसमें कैप्सिड देखने को आपको मिलेगा। एक होता है विरोइड्स। विरोइड्स क्या होते हैं, इसमें उल्टा होता है, इसमें डीएनए आरएनए देखने को आपको मिलेगा, यानी कि न्यूक्लिक एसिड देखने को आपको मिलेगा, बट इसके अंदर जो है आपका प्रोटीन सेगमेंट देखने को आपको नहीं मिलता, प्रोटीन सेगमेंट देखने को नहीं मिलता, ठीक है, याद रखिए। P for prion, P for protein, इसमें कैप्सिड नहीं, इसमें प्रायन और इसमें न्यूक्लिक एसिड जो है आपको देखने को नहीं मिलेगा। विरोइड्स के अंदर डीएनए आरएनए देखने को मिलेगा, लेकिन प्रोटीन देखने को आपको नहीं मिलेगा। इसमें आंसर क्या बनेगा आपका, B option, nucleic acid and protein.
नेक्स्ट है जी, बैक्टीरियोफेज जो है किसने डिस्कवर किया था? बैक्टीरियोफेज का मतलब जैसे मैंने अभी आपको बताया कि ऐसे वायरस जो बैक्टीरिया को इन्फेक्ट करते हैं उनको बैक्टीरियोफेज कहते हैं। और ये किसने डिस्कवर किया था? ये किया था Felix de Herelle and Frederick Twort. Answer इसमें क्या बनेगा आपका? ए ऑप्शन बनेगा। A option is the correct answer. Frederick, it's Frederick Twort and Felix de Herelle. Answer इसमें A option is the correct answer, A option. Clear. बाकी साइंटिस्ट हैं uh, कहीं ना कहीं से बैक्टीरिया और जो भी आपके जो लिंक करते हैं, इन्होंने भी मतलब बहुत सारा काम किया हुआ है प्लांट फिजियोलॉजी के अंदर, तो ज़्यादा याद करने की ज़रूरत नहीं है। Answer is A option. The chemical use to destroying the fungi in the water tank. पानी के अंदर पानी के टैंक होते हैं, उसमें फंगस लग जाती है, उसको ख़त्म करने के लिए हम क्या यूज़ करते हैं? That is the copper sulphate use किया जाता है। आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा, कॉपर सल्फेट यूज़ किया जाता है। कॉपर सल्फेट को हम और क्या कहते हैं? ब्लू विट्रोल कहा जाता है। It's a component of blue vitriol, ठीक है, ब्लू स्टोन कह सकते हैं आप, ब्लू स्टोन कंपोनेंट है ये आपका, ठीक है। विट्रियोल ऑफ कॉपर भी कहते हैं और रोमन विट्रियोल के नाम से भी आप इसको जानते हैं, रोमन विट्रियोल के नाम से, ठीक है। एक विट्रियोल और आपसे पूछा जाता है oil of vitriol, what is the meaning of oil of vitriol, ठीक है। ये अलग है, ये होता है sulphuric acid, H two S O four देखने को आपको मिलता है, याद रखिए इंपॉर्टेंट है। आंसर इसमें one option is the correct answer. Magnesium sulphate, magnesium sulphate क्या होता है? एम जी एस ओ फोर देखने को आपको मिलता है। जो आपके पीडियाट्रिक होते हैं, बच्चे होते हैं, उसके अंदर नेफ्रॉन की इन्फ्लामेशन देखने को आपको मिलती है, नेफ्राइटिस कर देता है, नेफ्रॉन की इन्फ्लामेशन कर देता है। नेक्स्ट है जिंक सल्फेट। जिंक सल्फेट क्या है आपका? Z N S O four, Z N S O four ये डाइटरी एक सप्लीमेंट होता है, इनऑर्गेनिक कंपोनेंट है। जब आपका जिंक की डेफिशिएंसी हो रही हो तो आपको ये प्रोवाइड किया जाता है। और जिंक जो है आपका इंसुलिन के फंक्शन में आपको रोल प्ले करता है, इंसुलिन का काम करने के लिए। नाइट्रिक एसिड, जब पहली बारिश आती है, फर्स्ट रेन आती है, तो नाइट्रिक एसिड देखने को आपको मिलता है। या फिर आपको ऐसे भी कह सकते हैं एसिड रेन पूछा जा सकता है। एसिड रेन के कंपोनेंट दो आते हैं जो पेपर में पूछे जाते हैं, sulphur dioxide and nitrogen dioxide. या फिर पेपर में पूछा जाता है H N O three plus H two S O four, ये पूछा जा सकता है आपसे, ठीक है। तो ये कंपोनेंट है। And one more is the nitric acid में आपको एक पॉइंट याद रहना चाहिए, एक्वारेगिया, जिसे आप अमलराज कहते हैं, जो आपका प्लेटिनम गोल्ड वगैरह की को जो है पिघाल पिघलाने में हेल्प करवाता है। H C L plus H N O three का कंपोनेंट यूज़ करते हैं। H C L hydrochloric acid, H N O three nitric acid. H C L जो होता है थ्री कंपोनेंट होता है, एच एन ओ थ्री आपका वन कंपोनेंट होता है। थ्री रेशो वन के कंपोनेंट में हम इसको यूज़ करते हैं। आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? ए ऑप्शन बनेगा। Copper sulphate is the correct answer, A option. Next है what is the true about the viruses without any exception. इनमें से कौन सी ऐसी चीज़ है जो वायरस के लिए मतलब हंड्रेड परसेंट सही है? They contain a core of RNA. देखिए आरएनए भी हो सकता है, डीएनए भी हो सकता है, तो ये प्योरली स्टेटमेंट सही नहीं है। They can infect bacteria, कर भी सकते हैं, नहीं भी कर सकते। बैक्टीरियोफेज होते हैं जो आपके करते हैं, मतलब ये ऐसे थोड़ा कि हमेशा सारे बैक्टीरिया करेंगे करेंगे, ठीक है। ऐसे वायरस जो सभी बैक्टीरिया को इन्फेक्ट करेंगे करेंगे, ये भी स्टेटमेंट नहीं सही। They can not produce antibodies, नहीं, ये एंटीबॉडीज प्रोड्यूस करते हैं जब जैसे ये होस्ट बॉडीज के अंदर चलते हैं, चले जाते हैं, उसको ट्रिगर करते हैं, मल्टीप्लाई करते हैं एंजाइम की हेल्प से, तो आपकी बॉडी जो है एंटीबॉडीज प्रोड्यूस करती है। और the fourth one is they can multiply only the host cell, ये फुल्ली इंपॉर्टेंट है, यही आपका एग्जैक्ट आंसर है, क्योंकि मैंने आपको बताया था कि ये बॉडी के अंदर जाएंगे तभी जाके मल्टीप्लाई होंगे, तभी ये लिविंग कहलाएंगे। So that's why viruses are called connective link between the living and non living. जैविक और अजैविक चीज़ों का संबंध होता है आपका वायरस। आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा। Which of the following group of organism reproduce faster, यानी कि इनमें से समूह जो है कौन सा समूह है तेजी से प्रजनन करता है, यानी कि मल्टीप्लिकेशन जो है सबसे ज़्यादा देखने को आपको मिलती है। देखिए माइक्रो ऑर्गेनिज्म है सारे, एल्गी, फंजाई, बैक्टीरिया, प्रोटोजोआ, लेकिन सबसे ज़्यादा जो आपके डिवाइड होते हैं, मल्टीप्लाई करते हैं, दैट इज़ बैक्टीरिया. जीवाणु जो हैं आपके सबसे ज़्यादा मल्टीप्लाई करते हैं, क्योंकि ये क्या होते हैं, सिंगल सेल्ड होते हैं, एक सेल के ये बने होते हैं और ये आपके सपोर्ट करते हैं बहुत सारी प्लांट और एनिमल लाइफ को। और बैक्टीरिया जैसे आपने देखा होगा दूध के अंदर, मिल्क के अंदर बैक्टीरिया फटाफट आ जाता है, खाना रख दो, हवा लगी उसके अंदर, एयर आई, ऑक्सीजन आई, तब भी आपके बैक्टीरिया जो है ग्रो करने लग जाते हैं, ठीक है। तो बहुत सारी बैक्टीरिया ऐसी चीज़ें होती हैं जो आपकी ग्रो कर जाते हैं, बहुत जल्दी फास्ट ग्रो करते हैं। आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा, जीवाणु। और एल्गी, एल्गी की स्टडी को मैंने आपको बताया था फाइकोलॉजी कहते हैं, और फंजाई की स्टडी को आप क्या कहते हो, माइकोलॉजी कहते हो, ठीक है। और कौन सा फंगस हम खा सकते हैं, मशरूम खा सकते हैं, दिस इज इंपॉर्टेंट वन. तो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका, सी ऑप्शन बनेगा। एक होता है pasteurisation of milk, Louis Pasteur ji ने बताया था कि हम पास्चराइजेशन ऑफ मिल्क कर सकते हैं, दूध को ऐसे टेम्परेचर के ऊपर गर्म कर दो कि सारे बैक्टीरियाज खत्म हो जाएं। 71.7 डिग्री सेंटीग्रेड फॉर 15 सेकेंड, क्लियर। और होता है 62.8 डिग्री सेंटीग्रेड फॉर 30 मिनट्स। तो ये जो है आपका ये टेम्परेचर है जिसमें दूध के अंदर जितने भी बैक्टीरियाज होते हैं उनको खत्म कर दिया जाता है। आंसर इसमें C option is the correct one, C option. तो ये देखिए जी बहुत सारे बैक्टीरियाज की यहाँ पे जो है इन्होंने बता रखा है, स्ट्रेप्टोकोकस निमोनिया, निमोनिया कोज करता है, क्लोस्ट्रीडियम टेटनाई, टेटनाई करता है, टेटनस कर देता है। और टेटनस मैंने आपको बताया था, टेटनस को और क्या कहते हैं हम, लॉक जॉ, ठीक है, जबड़े जो हैं आपके मतलब बंद जाते हैं, खुलते भी नहीं है। ट्रेपोनिमा पैलिडम, पैलिडम, ठीक है, विब्रियो कोलरा, कोलरा करता है। और ये आपका निमोफिलिया, ट्रेप्टो स्टेफिलोकोकस ऑरियस, ये दांतों में आपके कीड़े वगैरह लगाते हैं। क्लोस्ट्रीडियम बोटुलिज्म, ये होता है आपका फूड पॉइजनिंग में। स्ट्रेप्टोकोकस जो है आपका स्टेप्टो, स्टेप्टो मतलब अगेन मैक्सिमम जो है आपके उसमें खाने वगैरह में यूज़ होते हैं। हेलेक्टो हेलिकोबैक्टर पाइलोरी, ये आपकी जो है फूड पॉइजनिंग भी कर देता है, इन्फेक्शन कर देता है, टाइफाइड कर देता है, साल्मोनेला टाइफाई। और टाइफाई जो होता है एक टेस्ट होता है, that is Widal test. Widal test होता है टाइफाइड के लिए, याद रखिए, क्लियर, इंपॉर्टेंट है।
चलिए जी अगला, एड्स वायरस हैज, एड्स का वायरस कौन सा है? H I V, human immuno virus. इसके अंदर क्या होता है? इसके अंदर होता है सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए, एक स्टैंड आरएनए होता है, एक तंतु आरएनए होता है, इस तरीके से। क्लियर। इसमें क्या होता है, आरएनए जो है आपका, अ, रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज की मदद से ऐसे डीएनए और बहुत सारे प्रोसेस चलते हैं जिससे के कारण आपकी बॉडी के अंदर, अ, प्रॉब्लम हो सकती है, वल्नरेबल कंडीशन है, लाइफ थ्रेटनिंग, अ, जो है, अ, ये इन्फेक्शन होती है। ठीक है, अब ये जो ये जो आरएनए वायरस होता है, आरएनए वाला, ठीक है, ये कौन सा वायरस होता है? रेट्रो वायरस भी आप इसको कह देते हो, रेट्रो वायरस जो आपकी बॉडी के अंदर एक्टिविटीज़ को खत्म कर देता है। आरएनए सारी की सारी बॉडी के अंदर आरएनए कन्वर्ट होने लग जाता है। क्लियर। एड्स क्या है? एक्वायर्ड इम्यूनो डेफिशिएंसी सिंड्रोम। इसके लिए टेस्ट होता है इलाइजा, इलाइजा टेस्ट होता है, एंजाइम लिंक्ड इम्यूनो सॉर्बेंट एसे। मैं लिख देता हूं यहां पे, एंजाइम लिंक्ड इम्यूनो सॉर्बेंट एसे, ठीक है, तो ये आपका इलाइजा टेस्ट होता है। तो इससे हम जो है टेस्ट पता कर सकते हैं एच एड्स का। जब किसी पर्सन को एड्स होता है तो उनके जो होते हैं हेल्पर टी सेल, वो उनके ऊपर सबसे ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है। हेल्पर टी सेल का मतलब क्या हो गया? डब्ल्यू बी सी। तो डब्ल्यू बी सी के ऊपर सबसे ज़्यादा इफेक्ट देखने को मिलता है। आंसर इसमें one option is the right answer, one option. Tuberculosis is transmitted through, TB जो होता है वो किससे कैसे ट्रांसफर हो सकता है? वो इवन ड्रॉपलेट ट्रांसमिशन से भी आपका हो सकता है, संक्रमित वायु द्वारा भी जो है आपका ट्रांसमिट किया जा सकता है। और टीबी का जो बैक्टीरिया होता है that is called mycobacterium tuberculosis. Mycobacterium tuberculosis is the bacteria, mycobacterium tuberculosis, this is important one. और इसके लिए वैक्सीन होती है बीसीजी। बीसीजी का मतलब क्या है? Bacillus Calmette Guerin, bacillus Calmette and Guerin, this is the आपका वैक्सीन। क्लियर। कालमेट और ग्यूरिन ने जो है इसको डिस्कवर किया था और दैट्स इट। आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? ए ऑप्शन बन जाएगा। कॉन्टेमिनेटेड वाटर, वाटर से जो मेनली फैलता है वो कॉलरा, हैजा फैलता है, ये ध्यान रखना। और ब्लड ट्रांसफ्यूजन से जैसे आपका हेपेटाइटिस, एचआईवी, ठीक है, ये प्रॉब्लम हो सकती हैं ब्लड के साथ। सेक्सुअल कॉन्टैक्ट भी बिल्कुल सेम चीज़ है। तो आंसर इसमें ए ऑप्शन क्या बनेगा आपका? राइट आंसर बनेगा, संक्रमित वायु द्वारा हो सकता है। रेबीज क्या है? What is rabies? Rabies जो होती है एक वायरस की प्रॉब्लम है, that is the varicella virus. Varicella virus के कारण जो, जो सॉरी रेब्डो वायरस की का, कारण जो है आपको प्रॉब्लम देखने को मिलती है। It's not varicella, varicella होता है चिकन पॉक्स के लिए, चिकन पॉक्स के लिए होता है, इट्स रेब्डो वायरस, ठीक है, तो ये आपका अलग है। रेबीज अगर कोई जिस पर्सन को या कुत्ते को, डॉग को खास करके जो रेबीज़ हो रखी हो, तो अगर आपको काट ले तो आपको भी रेबीज़ हो सकती है और आपको पानी से डर लगने लग जाता है, हाइड्रोफोबिया हो जाता है, पानी से डर लगने लग जाता है। So rabies is a viral disease, विषाणु रोग है ये आपका। आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? B option is the correct answer. Clear, B option. Helminthic रोग जो होता है ये आपकी वॉर्म इन्फेक्शन होती है, वॉर्म इन्फेक्शन देखने को आपको मिलती है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। क्लियर।
और उसके बाद है बैक्टीरियल डिजीज़। बैक्टीरियल डिजीज़ कोई भी हो सकती है, बैक्टीरिया के कारण हो सकती है, माइक्रोस्कोपिकली स्ट्रक्चर है ये आपके, याद रखना है आपको। प्रोटोजोआ, प्रोटोजोआ, प्रोटोजो की, प्रोटोजोआ की कारण हो सकता है, जिसमें आपका अफ्रीकन अफ्रीकन स्लीपिंग सिकनेस होता है, ठीक है, अमीबिक डिसेंट्री, अमीबिक डाइसेंट्री जो पेपर में पूछे जाते हैं, और आपका होता है मलेरिया एक, malaria is also the protozoa, malaria, ठीक है, याद रखिए। तो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका, बी ऑप्शन। वायरल डिजीज है rabies, answer is B option. Blue green algae को किस ग्रुप में इंक्लूड किया जाता है? नीला हरित शैवाल जो होता है उसको हम क्या कहते हैं, cyanobacteria. That is B option is the correct answer, cyanobacteria, B option is the correct answer. और ये साइनोबैक्टीरिया जो होते हैं वो फ्री लिविंग भी होते हैं, आ, मतलब फ्री लिविंग बैक्टीरिया भी होते हैं, और ये सिम्बायोटिक एसोसिएशन बना के भी रखते हैं। एंडोसिम्बायोटिक मतलब आपके साथ मिलके ये रहते हैं, क्लियर, ये ऐसे कोई भी आपके आ सकती है। एंडो सिम्बायोटिक साइनोबैक्टीरिया, आंसर इसमें क्या बनेगा, बी ऑप्शन बनेगा। यू बैक्टीरिया लिखा हुआ है, यू बैक्टीरिया होता है जिसके अंदर जो है आपका मेम्ब्रेन, ये जो है आपकी मेम्ब्रेन स्ट्रक्चर देखने को आपको नहीं मिलती, the lack of the membrane, इसमें न्यूक्लियस नहीं होता, यूनिसेलुलर होते हैं, एक सेल के बने होते हैं ये, ठीक है, और इनके अंदर डीएनए देखने को आपको मिलता है, और आपका सर्कुलर, सर्कुलर जो है आपका क्रोमोसोम, सर्कुलर क्रोमोसोम देखने को आपको मिलता है, याद रखिए सर्कुलर क्रोमोसोम, गुणसूत्र कहते हैं, गोलाकार गुणसूत्र देखने को आपको मिलता है। और इसकी जो वॉल होती है, बाहर वाली वॉल होती है आपकी पेप्टिडोग्लाइकन की बनी होती है, पेप्टिडोग्लाइकन। और यहाँ पे ध्यान रखना, मैंने आपको क्या बोला है, यहाँ पे न्यूक्लियस हो, मतलब न्यूक्लियस की अगर बाहर वाली लेयर नहीं होती, मतलब न्यूक्लियस तो होता ही नहीं है इसमें, ठीक है, सॉरी न्यूक्लियस तो होता है आपका, लेकिन उसमें डीएनए होता है, और प्लस बाहर वाली जो सेल वॉल होती है वो पेप्टिडोग्लाइकन की बनी होती है यू बैक्टीरिया के अंदर, ध्यान रखना इंपॉर्टेंट है, क्लियर। नेक्स्ट है प्रोटोजोआ। प्रोटोजोआ मैंने आपको बताया था अभी, प्रोटोजोआ जैसे मलेरिया वगैरह होता है, फंजाई फंगस, फंगस जैसे जीस्ट, मोल्ड्स, तो they are, they are the types, clear, ये आपके टाइप्स हैं, इसके अंदर इंक्लूड किए जाते हैं। फंगस कौन सा खा सकते हो आप, mushroom, mushroom is a edible fungus. और कवक फंगस की स्टडी को क्या कहते हैं, माइकोलॉजी, माइकोलॉजी कहा जाता है। आंसर इसमें क्या बनेगा, बी ऑप्शन बनेगा, ध्यान रखिए इंपॉर्टेंट है, बी ऑप्शन। वायरसेस आर, ये क्या होते हैं, ए सेलुलर, इनकी कोई भी कोशिका नहीं होती, ठीक है। बैक्टीरियोफेज मैंने आपको बताया था, they are acellular, no nucleus, no cytoplasm, कुछ भी नहीं है। न्यूक्लिक एसिड होता है जिसमें आपका डीएनए आरएनए कुछ भी हो सकता है, और कैप्सिड होता है, प्रोटीन पिगमेंट होता है, और दैट्स इट, क्लियर. और कुछ में आपके फैट देखने को भी मिलता है, but they are acellular, इनका कोई भी आपकी जो है सेलुलर स्ट्रक्चर नहीं होता। आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा। All are protozoan disease except, सारे जो हैं प्रोटोजोआ के रोग हैं, मैंने अभी आपको बताया था कि कौन कौन से हैं। एलिफेंटेसिस नहीं है इसमें से, एलिफेंटेसिस नहीं है, ओरिएंटल सोर्स, काला अजर, sleeping sickness, they are the protozoan disease. Elephantiasis नहीं है। और ये एलिफेंटेसिस क्या होता है कि जैसे आपकी टांग होती है ना, वो हाथी जैसी मोटी हो जाती है, और ये लिम्फेटिक सिस्टम को जो है आपका लिम्फेटिक सिस्टम को जो है ये प्रभावित करता है आपकी बॉडी के अंदर। Clear, very very important, very very important. और उसके बाद है आपका जो यहाँ पे स्लीपिंग सिकनेस। स्लीपिंग सिकनेस जो होती है आपकी, ये होती है ह्यूमन अफ्रीकन ट्रिपैनोसोमोनास के कारण, ह्यूमन अफ्रीकन ट्रिपैनोसोमोनास, ट्रिपैनोसोमोनासिस के कारण देखने को आपको, मियासिस के कारण देखने को आपको मिलती है। क्लियर। और ये फेटल है, डेथ कॉजिंग है, लेकिन इसका कोई भी ट्रीटमेंट नहीं होता, याद रखिए। अफ्रीकन कॉन्टिनेंट के अंदर देखने को मिलती है। काला अजर, काला अजार जो होती है ये विसरल आपकी बॉडी के अंदर लेशमेनियासिस, विसरल लेशमेनियासिस होती है। क्लियर, याद रखिए। और ये पैरासिटिक जो है आपकी बीमारी है, पैरासाइट जो है आपके माइग्रेट कर जाते हैं लीवर और आपके लीवर यकृत यानी कि स्प्लीन प्लीहा, यकृत और प्लीहा के ऊपर जो है एक्ट करते हैं और आपकी बॉडी को डेथ भी कर सकते हैं, याद रखिए, इंपॉर्टेंट है। और आपका ओरिएंटल सोर्स जो है इसको और क्या कह सकते हो आप, क्यूटेनियस लेशमेनियासिस, क्यूटेनियस लेशमेनियासिस, ये भी आपका पैरासिटिक अल्सर, अल्सर जो हो सकते हैं इसमें। क्लियर, अल्सर प्रॉब्लम हो सकती है, दैट्स इट. आंसर इसमें क्या बनेगा, elephantiasis is the correct answer. Answer is one option, A option is the protozoa, protozoa disease नहीं है, ठीक है। और बाकी जो हैं आपकी प्रोटोजोआ हैं, लेकिन कौन सी नहीं है, एलिफेंटियासिस नहीं है। तो चलते हैं आगे अगले क्वेश्चन में। तो एलिफेंटियासिस जो होती है ना, ये आपकी मॉस्किटो के कारण होती है, मॉस्किटोज के कारण, ठीक है। फिलेरियासिस जिसे आप कहते हैं, फिलेरियासिस, याद रखिए। आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा। सो देखिए जी, यहाँ पे ऐसे जो है प्रॉपर तरीके से बॉडी में ऐसे रिएक्शन चलती है। मॉस्किटो बाइट करता है, लार्वा आपकी बॉडी के अंदर चला जाता है, फिर वो जो है अडल्ट में आता है, लिम्फेटिक सिस्टम को आपके इफेक्ट करने लग जाता है, और जो माइक्रोफिलेरियासिस होते हैं ब्लड स्ट्रीम में चले जाते हैं, और आपकी मॉस्किटो बाइट्स जो होती हैं human and ingest the microfilariae, and उसके बाद माइक्रोफिलेरी मेच्योर हो जाते हैं, लार्वा मॉस्किटो बन जाता है, लार्वा जो है माइग्रेट कर जाता है मॉस्किटो हेड एंड आपकी बॉडी के अंदर नर्वस सिस्टम के अंदर डेथ कॉज कर सकता है। तो these are the stages of the elephantiasis. Next देखिए जी, the disease that is caused by viruses, virus के कारण इनमें से कौन सी प्रॉब्लम देखने को मिलती है, तो that is common cold. Answer इसमें क्या बनेगा, सी ऑप्शन, सामान्य जुकाम, कॉमन कोल्ड। क्लियर। टाइफॉइड की अगर मैं बात करता हूँ, टाइफाइड जो है आपका साल्मोनेला टाइफी के कारण, साल्मोनेला टाइफी के कारण। क्लियर। और इसके लिए टेस्ट भी होता है आपका, that is Widal test, Widal test. Cholera जो है आपका वो विब्रियो कॉलरा के कारण देखने को आपको मिलता है, विब्रियो कॉलरा, ठीक है, पानी के बीमारी के कारण, हैजा जिसे आप कहते हैं। मलेरिया जो होता है पैरासिटिक प्रॉब्लम होती है और प्लस आपकी प्रोटोजोन डिजीज़ है, इसमें आरबीसीज और लीवर जो है सबसे ज़्यादा इफेक्ट होते हैं। फैलाता कौन है, मच्छर, that is female anopheles.
फीमेल एनोफ्लीज जो है सबसे ज़्यादा ये मच्छर अपनी बीमारी को फैलाता है। आंसर इसमें क्या बनेगा? सी ऑप्शन बनेगा। दैट इज़ सामान्य जुकाम इज़ द जो है वायरस के कारण होता है। नेक्स्ट है, इनमें से वायरल डिजीज़ जो है मैन के अंदर, आदमी के अंदर कौन सी होती है? एक्चुअली ये जो है आपकी ये ग्लैंड होती है दैट इज़ पैरोटिड ग्लैंड, इसकी इन्फेक्शन हो जाती है और ये सूजने लग जाती है, जिसे कहते हैं हम मम्स, मम्स कहा जाता है। आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा। ये वायरल डिजीज़ है mumps, clear, very very important. Salivary gland जो है इन्फेक्ट हो जाती है वायरस के कारण, क्लियर। प्लेग की अगर बात करते हैं तो प्लेग जो है बैक्टीरियल डिजीज़ है, जर्सीनिया पेस्टिस के कारण देखने को आपको मिलती है, जर्सीनिया पेस्टिस के कारण। कॉलरा, विब्रियो कॉलरा और जो आपका सिफिलिस जो होती है ये जो ट्रेपेस ट्रेपेनोसोमा ट्रिपेनोसोमा ट्रिपेनो ट्रिपेनोमा पैलिडम के कारण देखने को आपको मिलती है। क्लियर, याद रखिए आप। आंसर इसमें क्या बनेगा? ए ऑप्शन बनेगा। डेंगू जो होता है ये किसके द्वारा स्प्रेड किया जाता है? डेंगू जो होता है वायरस के कारण होता है, लेकिन स्प्रेड जो होता है वो मॉस्किटो के कारण होता है, मच्छर के कारण। तो ये एक मच्छर कौन सा होता है? Aedes aegypti, Aedes aegypti, clear. और डेंगू के अंदर जो होता है आपके जो प्लेटलेट्स होते हैं ना, प्लेटलेट काउंट जो आपका ब्लड क्लॉटिंग वगैरह करते हैं और बॉडी टेम्परेचर को मेंटेन करके रखते हैं, तो प्लेटलेट का काउंट जो है वो आपका डिक्रीज हो जाता है, लो हो जाता है। और डेंगू फीवर स्प्रेड कैसे करता है? आपका एडीज एजिप्टी मॉस्किटो जो है पेशेंट के अंदर एक्ट करता है, सलाइवा के थ्रू जो है वायरस ट्रांसमिट करता है, ह्यूमंस के अंदर मल्टीप्लिकेशन, डब्ल्यूबीसी और लिम्फेटिक टिश्यू के ऊपर इफेक्ट पड़ने लग जाता है। लेकिन डेंगू जो वायरस के कारण होता है लेकिन फैलता मॉस्किटो के कारण है। आंसर इसमें C option is the right answer, C option. Chicken pox is caused by, मैंने अभी आपको बताया था varicella, varicella zoster, sorry varicella virus के कारण, ये है आपकी वेरिसेला वायरस के कारण देखने को आपको मिलता है, वेरिसेला जोस्टर वायरस के कारण। आंसर इसमें सी, विषाणु के कारण ऐसे जो है आपके दाग पड़ने लग जाते हैं आपके बॉडी के आ, किसी भी एरिया के ऊपर। आंसर इसमें सी ऑप्शन क्या बनेगा? राइट आंसर बनेगा सी ऑप्शन, वायरस के कारण होता है। What is the effect of the antigen in an ill person? Antigen क्या होता है? आपकी बॉडी को ट्रिगर करते हैं और इल पर्सन के अंदर ऑब्वियसली बात है ट्रिगर करेंगे। ये ट्रिगर इसीलिए करते हैं कि आप उस आपकी बॉडी जो है उसके लिए लड़े, और बॉडी कैसे लड़ती है? एंटीबॉडी प्रोडक्शन करके। एंटीबॉडी प्रोडक्शन करना मतलब इम्यूनिटी को इंक्रीज़ करना। इम्यूनिटी को इंक्रीज़ करना मतलब आपका डब्ल्यू बी सीज का काम करना। डब्ल्यू बी सीज क्या करते हैं? आपके एंटीबॉडीज़ प्रोड्यूस करते हैं, एंटीबायोटिक प्रोड्यूस करते हैं और इम्यूनिटी को बढ़ाते हैं। सो इसका मतलब क्या होगा? It increases the production of antibiotics. B option क्या बनेगा? राइट आंसर बनेगा B option. Rod shaped bacteria को हम और क्या कहते हैं? रोड शेप्ड बैक्टीरिया को हम क्या कहते हैं? दैट इज बैसिलाई, बैसिलाई उसको कहा जाता है। तो देखिए जी, this is the rod shaped and this is the cocci sphere and spiral is the spiral shape, इस तरीके से, क्लियर। एक होते हैं आपके स्पाइरल एंड uh, एक होते हैं कोमा शेप्ड, ठीक है, कोमा शेप्ड इस तरीके से, क्लियर, याद रखिए। तो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका, ए ऑप्शन बनेगा, A option. Bacterial cells do not have, bacteria के अंदर सारी चीज़ें होती हैं, इनमें से कौन सी चीज़ नहीं होती? सेल वॉल होती है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन होती है, राइबोसोम होता है। देखो सेल वॉल होगी, ठीक है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन ये वाली होगी, plasma membrane is this one, and उसके बाद जो है आपका राइबोसोम भी होता है, साइटोप्लाज्म, फ्लैजिला वगैरह, मीजोसोम वगैरह सब होते हैं, लेकिन माइटोकॉन्ड्रिया नहीं होता। आंसर इसमें क्या बनेगा आपका, डी ऑप्शन बनेगा। D option is the correct answer. Clear. Cell wall जो होती है वो सपोर्ट प्रोवाइड करती है, रिजिडिटी प्रोवाइड करती है, प्रोटेक्शन प्रोवाइड करती है। प्लाज्मा मेम्ब्रेन आपके वाटर एक्सचेंज वगैरह में हेल्प करवाते हैं। राइबोसोम को हम protein factory of the cell कहते हैं, प्रोटीन वगैरह बनाते हैं, लेकिन बैक्टीरिया के अंदर माइटोकॉन्ड्रिया नहीं होता। माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर डीएनए पिगमेंट देखने को आपको मिलता है। Mitochondria is called power house of the cell, power house of the cell कहते हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि एटीपी मॉलिक्यूल यहाँ पे बनाए जाते हैं। अब एटीपी मॉलिक्यूल जो है आपके एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट कहते हैं, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट को कहा जाता है। क्लियर। और एटीपी मॉलिक्यूल जो होते हैं they are called energy currency of the cell, energy currency of the cell कहा जाता है। ठीक है, तो आंसर इसमें क्या बनेगा, D option is the right answer, mitochondria, D option. Next है Edward Jenner is associated with, Edward Jenner का जो नाम है वो किसके साथ संबंधित है? एडवर्ड जीनर, एडवर्ड जीनर का नाम संबंधित है स्मॉल पॉक्स के साथ, चेचक के साथ संबंधित है। आंसर इसमें सी ऑप्शन क्या बनेगा, राइट आंसर बनेगा, क्योंकि इन्होंने पहली वैक्सीन बनाई थी और वर्ल्ड से पहली बीमारी जो इरेडिकेट करी गई थी वो थी स्मॉल पॉक्स। आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा। कॉलरा, विब्रियो कॉलरा जिसे आप कहते हैं, पानी, गंदा पानी पीने के कारण हो सकता है। Typhoid, salmonella typhi, Widal test है। पैरालिसिस किसी भी चीज़ के कारण हो सकता है, आपके जो मसल सिस्टम है वो फंक्शन करना बंद कर देता है। आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा, चेचक, small pox. Pathogenic bacteria secrete, pathogenic bacteria जो होते हैं वो सिक्रीट क्या करते हैं? मैंने आपको क्या बताया था, जो आपके बॉडी के अंदर इन्फेक्शन आती है वो किसके कारण आती है, एंटीजन। तो बैक्टीरिया क्या सिक्रीट करते हैं, एंटीजन सिक्रीट करते हैं। लेकिन उसके ऑपोजिट हमारी बॉडी जो काम करती है वो एंटीबॉडी प्रोडक्शन करती है। वो एंटीबॉडी जो होती है ना वो वाई शेप ऐसी एंटीबॉडी होती है। ध्यान रखना, पेपर में बहुत बार पूछा जाता है ये वाई शेप्ड स्ट्रक्चर क्या बनता है एंटी एंटीजन के रिस्पॉन्स में, that is called antibody. Hormones जो होते हैं ये एंडोक्राइन ग्लैंड्स, अंतस्त्रावी ग्रंथियां निकालती हैं और ये सारी की सारी जो चीज़ें होती हैं ब्लड के अंदर चली जाती हैं। क्लियर, याद रखिए। उसके बाद लिखा हुआ है इंटरफेरोन। इंटरफेरोन जो होते हैं ये आपके प्रोटीन्स होते हैं, ठीक है, ये जो आपके सेल होते हैं उसके द्वारा रिलीज़ किए जाते हैं, जो भी आपके पैथोजेंस वगैरह, in the detection of the pathogens, यानी कि एंटीवायरल सब्सटेंस होते हैं ये, एंटीवायरल। ठीक है, क्लियर हो गया आप लोगों को। तो ये आपका आंसर बन गया जी, आपका ए ऑप्शन बन गया, antigen is the correct one.
Some viruses have RNA but no DNA. इसका मतलब क्या होता है? देखिए आरएनए का मतलब क्या है कि उसके पास जेनेटिक मटेरियल क्या हो गया आपका, जेनेटिक मटेरियल इज आरएनए, तो डीएनए तो है ही नहीं है उसके पास, आरएनए है। तो अगर आरएनए है तो इसका मतलब क्या हो गया कि वही आपकी जो इन्फॉर्मेशन है वही ट्रांसमिट करेगा। It means the RNA transmit the hereditary information in these viruses. Answer इसमें सी ऑप्शन बनेगा। आरएनए इन विषाणुओं में वंशानुगत सूचना प्रसारित करता है। आंसर इसमें सी ऑप्शन क्या बनेगा, राइट आंसर बनेगा। आरएनए के अंदर आरएनए ट्रांसमिट करता है hereditary information in these viruses. Very very important, clear, याद रखिए इंपॉर्टेंट है। C option is the correct one. Which of the following disease is caused by the viruses. इनमें से कौन सी बीमारी जो है वो आपके वायरस के कारण होती है? इन्फ्लुएंजा, इन्फ्लुएंजा वायरस होती है। निमोनिया, डिप्लोकोकस निमोनिया, ये आपकी बैक्टीरिया के कारण होती है। कॉलरा जो होती है आपकी ये विब्रियो कॉलरा, यानी कि आपका ये भी आपका बैक्टीरिया के कारण होती है। वूपिंग कफ जो है आपका that is that is Yersinia pestis, Yersinia pestis, clear, जिसे आप काली खांसी कहते हैं, ठीक है, इसके कारण होती है, ये भी आपका बैक्टीरिया के कारण होती है। तो वायरस से कौन सी हो रही है? सिर्फ A, that is influenza virus. Answer इसमें ए ऑप्शन बनेगा। इन्फ्लुएंजा के सिम्टम्स क्या होते हैं? हेडेक होने लग जाता है, आपके रनिंग नोज होने लग जाता है, गले में दर्द होने लग जाता है और आपका फीवर वगैरह होने लग जाता है, मस्कुलर प्रॉब्लम, कफ वगैरह, वॉमिट वगैरह देखने को आपको मिल जाती है। तो आंसर इसमें ए ऑप्शन क्या बनेगा, राइट आंसर बनेगा, इन्फ्लुएंजा वायरस के कारण होता है। फ्लू भी कह देते हो आप उसको। नेक्स्ट है which of the following organism are considered to be both living and non living. अभी डिस्कस किया था हमने, that is called virus. Virus को कहते हैं। वायरस किसने ढूंढा था? आइवेनोवस्की ने। टोबैको वायरस ढूंढा था पहली बार, ठीक है। और मैंने आपको तीन चीज़ें बताई थी, प्रायोन बताया था, विरोइड बताया था, और आपको बताया था मैंने वायरसेस, और एक बताया था बैक्टीरियोफेज, ठीक है। याद रखिए ये सारी चारों चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। प्रायन के अंदर सिर्फ प्रोटीन कोटिंग होती है जिसे आप कैप्सिड कहते हैं। विरोइड के अंदर आपका न्यूक्लियर मटेरियल होता है, ठीक है, डीएनए या आरएनए देखने को आपको मिल जाएगा यहाँ पे। वायरसेस के अंदर दो चीज़ें होती हैं, आपका प्रोटीन कोट होता है, प्रोटीन ऊपर, और आपका डीएनए आरएनए देखने को मिलता है। बैक्टीरियोफेज वो होता है जिसमें वायरस जो होते हैं इन्फेक्ट करते हैं किसको, बैक्टीरिया को इन्फेक्ट करते हैं। याद रखिए इंपॉर्टेंट है। आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा, D option is the correct one. इनमें से ग्रेवयार्ड ऑफ आरबीसीज किसे कहते हैं, यानी कि आरबीसीज दफन कहाँ पे होते हैं, तो वो सबसे ज़्यादा होते हैं स्प्लीन में, और दूसरे नंबर पे होते हैं लीवर में। अगर स्प्लीन ऑप्शन में, प्लीहा ऑप्शन में नहीं आएगा तो आप लीवर को टिक करोगे। तो spleen and liver are the graveyard of RBCs. तो अगर ऐसे ऑप्शन आई है तो आपको आंसर टिक करना पड़ेगा सी, क्योंकि सी में, प्लीहा में मैक्सिमम आपकी जो होते हैं ग्रेवयार्ड करते हैं। प्लीहा को हम blood bank of the body भी कहते हैं, blood bank of the body, याद रखिए ब्लड बैंक भी कहते हैं। लीवर होता है एक ऐसा ऑर्गन जहां पे आपके सारे जो हैं सबसे ज़्यादा मैक्सिमम रीजनरेशन पावर है, यानी कि अगर एक बार ख़राब हो गया तो दोबारा से बनने की शक्ति इसमें ज़्यादा होती है। बोन मैरो में जितने भी आपके आरबीसीज होते हैं, डब्ल्यूबीसीज होते हैं, प्लेटलेट्स होते हैं, इनकी फॉर्मेशन देखने को आपको मिल जाती है। किसकी? आपके सारे ब्लड सेल्स की। अपेंडिक्स जो होता है, ये अपेंडिक्स आपका बड़ी आंत में होता है, लार्ज इंटेस्टाइन में होता है, ठीक है, और उसमें एक एरिया होता है सीकम, सीकम के साथ लगा होता है आपका अपेंडिक्स। अपेंडिक्स जो है अभी हमारे बॉडी में काम नहीं करता, इसीलिए ये हमारी बॉडी में वेस्टिजियल ऑर्गन है। एक्चुअली ये क्या करता था, पहले हमारे जो सेलुलोज की चीज़ें बनी होती थी, प्लांट वाली चीज़ें, उसको डाइजेस्ट करने में हेल्प करवाता था, लेकिन अब ये वेस्टिजियल ऑर्गन है। इसने जैसे जैसे हम मेच्योर होते गए हैं, मतलब हमारी एवोल्यूशन होती गई है, तो हमारी बॉडी ने काम करना इसका बंद कर दिया। तो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? C option, spleen is the correct one, very important. Next है early blight is a common disease seen in which of the following. Early blight जो है एक सामान्य बीमारी है जो निम्नलिखित किन चीज़ों में पाई जाती है। तो अर्ली ब्लाइट जो पाई जाती है ये आपका पाई जाती है, ये देखो येलो, येलो हेलो ऐसे बनता है इस तरीके से, क्लियर, जीरो ऐसे गोल गोल सा बनता है, और that is in the early blight of the potato. Potato के अंदर देखने को आपको मिल जाती है। यहाँ पे देखिए लेट ब्लाइट जो है आपकी, यहाँ पे देखो ऐसे हो जाता है, ठीक है, ऐसे ब्लाइटेड एरिया देखने को मिलते हैं। सेप्टोरिया लीफ स्पॉट ये ऐसे देखने को आपको मिल जाता है। तो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? ए ऑप्शन बनेगा। पोटैटो के अंदर देखने को आपको मिलता है। पोटैटो के अंदर ये मेनली लीव्स को, स्टेम को, ट्यूबर वाले स्ट्रक्चर को इन्फेक्ट करते हैं, और इसमें जो है आपका फंगस, फंगल पैथोजन लगता है, और फंगल पैथोजन का नाम है it's Alternaria solani. Alternaria solani is the fungus जो जिसके कारण जो है आपका पोटैटो इफेक्ट होता है। तो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? A option is the correct answer, A option, potato is the correct one, clear. So ये थे आज के लेक्चर के अंदर क्वेश्चन। बाकी आपको यूट्यूब की जितनी भी क्लासेस होती हैं और प्लस जो भी इन्फॉर्मेशन होती है लेक्चर्स के रिगार्डिंग मैं यहाँ पे शेयर करता हूँ, और आप मुझे पर्सनली कनेक्ट कर सकते हैं इंस्टाग्राम के through. Thank you so much guys, all the very best, good luck, take care.